हेलो फ्रेंट्स मैं निकिल कुमार बेदर एक बब फिर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल सीजी पेसी इपार्ट चाला में चैनल सीजी पेसी ही पेसी ऑपार्ट चाला में है आज के मार टोफी का चैनल के चैनल को शामिल किया गया है गी वह परणफ केज हैना का त्राइबन दरशन योजना का एक भाग है स्वदेश दर्शन योजना जिसे केंद्र सरकार ने अपने बजट 2014-15 में प्राराम पे किया जाने की घोशना की थी जिसके परिणाम स्वरुप जनवरी 2015 में यह स्वदेश दर्शन योजना प्राराम हुआ तेरा थीम बोलिये, तेरा परिपत बोलिये या तेरा सर्कृट बोलिये, सब एक ही है, तो इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतरगत कुल तेरा थीम को शामिल किया गया था, जैसे आपको एक्जांपल के लिए बता देता हूं, जैसे रामायन परिपत या रामायन सर्कृट भगवान राम के जन्म इस्थान से लेकर उनके ननिहाल उनका वनवास उसके बाथ सीता माता का अपरन् से लेकर के उनके लंका गमन था तो उनके गमन पात में जो जो प्रमुक परेटन इस्थल पड़ रहे हैं उनको सरकार डेवलप कर रही है इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतरगत तो ऐसे ही जब ये स्वदेश दर्शन योजना प्राणा हुआ था तो 36 गड़ को इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतरगत एक जंजाती परिपत और दूसरा है आपका बहुत परिपत ये बहुत सर्कीट इस दो में रखे जाने की संभावना थी बहुत परिपत के अंतरगत जो आपका सिरपूर में इस्थी जो बहुत विहार है वो और जंजाती परिपत के अंतरगत आपका सरगुजा संभाग और बस्तर संभाग में रखे जाने की संभावना थी तो हाल ही में इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतरग डेवलप किये जाएंगे जिसमें से पहला ट्राइबल टुरिज्म सर्किट को मंजूरी दे दी गई है 36 गड़ में 36 गड़ में इस स्वधेश दर्शन योजना के अंतरगत पहला ट्राइबल टुरिज्म सर्किट डेवलप किया जाएगा स्वधेश दर्शन योजना प्राराम भुआ था आपके जनवरी 2015 में जिसमें टोटल 13 थिम डिसाइड किये गए थे देखिए इस सरकीट में या ट्राइबल टुरिज्म सरकीट के अंतरगर्थ हमारे 36 गड़ के 13 परेटन इस्थल जशपूर, कुनकुरी, मैनपाट, महेशपूर, कुरदार, सरोदादाधर, गंगरेल, नतिया नवागाव, कॉंडागाव, जगदलपूर, चित्रकुट और आपका तीरदगर्थ इन 13 परेटन इस्थलों को इस ट्राइबल टुरिज्म सरकीट के अंतरगर्थ शामिल किया गया है तो देखिए ये तो था आपका ट्राइबल टुरिज्म सरकीट से संबंधित प्रश्ण अब ये जो आपके 13 परेटन इस्थल है ये भी अपने आप में एक सेपरेट प्रश्ण बन सकते है तो आपको ये 13 परेटन इस्थलों के नाम और ये किस जिले में इस्थित है आपको यह भी याद रखना है देखिए ये जस्पूर जिला और ये कुनकुरी ये दोनों इस्थित है आपके जस्पूर जिले में दूसरा मैनपाट महेशपूर और ये कमलेशवरपूर मैनपाट महेशपूर और कमलेशवरपूर ये इस्थित है आपके सरगुजा जिले में कुरदार यह इस्तित है आपके बिलासपूर जिले में, सरोधादाधर, यह इस्तित है कवर्धा जिले में, गंग्रेल, यह है आपके धमतरी में, नतिया नवागाव, इस्तित है आपके कांकेर जिला में, कोंडा गाव, कोंडा गाव में, जग्दलपूर, चित्रपूर और त अफिया नवागाऊ परेटन इस थल किस चिले में इसतित है तो किस चिले में है attained कांकिडि जिले में ठीक एक माधर नेक्स्ट आ प्रवास में आये थे तो अपने 36 प्रवास के दौरान उन्होंने देश के पहला क्रित्रिम बीच डेवलप किया जाने की घोशना की है आपका गंग्रेल धमतरी में क्रित्रिम बीच मतलब जैसे आपका समुद्र का किनारा, समुद्र की लहरे उठती है और उसके आसपास का जो एक रेतिला एरिया तो वैसे टाइब का एक क्रित्रिम बीच डेवलप किया जाएगा गंग्रेल, महानदी के तट के किनारे पर ऐसा एक रेतिला बीच और समुद्र की जैसे एक आर्टिफिचल लहरे डेवलप की जाएगी इस क्रित्रिम बीच में तो देश का पहला क्रित्रिम बीच बनाय जाने की घोशना की गई है आपका गंग्रेल धमतरी में नेच्ट है आपका पिलखा छीर प्रंसकरण केंद्र ये खोला गया है आपका सिलफिली ग्राम सूरजपूर में सुरजपूर जिला के सिलफिली ग्राम में पिलखा चीर प्रसकरन केंद्र खोला जा रहा है अटल विकास यात्रा के दौरान सुरजपूर जिले में डॉक्टर रमन सिंग ने इस पिलखा चीर प्रसकरन केंद्र को उदगाटन किया यहाँ जो आपका पिलखाचीर प्रसकरण केंद्र है यहाँ आपका एक दुख्ध प्रसकरण केंद्र है यहाँ पर आपका दुख्ध के उत्पादन और संग्रहन किया जाएगा इस प्रसकरण केंद्र का मुख्य उद्देश्य दुखद की उत्पादन को बढ़ावा देने तथा किसानों को दूद का एक वाजीप मुल्य प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य है इस पिलखाचीर प्रंसकरण केंद्र में दूद का उत्पादन संगरहन के साथ साथ दूद से बनने वाले विविन प्रोडक्ट जैसे दूद, दही, खीर, छाच, पनीर आधी यहाँ पे बना करके मार्केट में बेचे जाएंगे तो याद रखिएगा कि पिलखाचीर प्रंसकरण केंद्र कहां है, आपका सिल्फिली ग्राम सुरजपुर जिला में, यह संबंदिध है आपका दुख्द उत्पादन और सगरहन से या यह प्रदेश का दुख्द प्रंसकरण केंद्र है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका एग्रो मॉल को खोले जाने की घोशना की है, ये एग्रो मॉल खोले जाएंगे आपके राइपूर जिला और महासमुन जिला में, राइपूर जिला और महासमुन जिला में एग्रो मॉल खोले जाएंगे, इस एग्रो मॉल में किसान के उप्योगत की सभी वस्तु हैं, जैसे बीज, खाद, उरुवरत, किट नाशर, किसान से सम्बन्धित पार्ट्स, टैक्तर के पार्ट्स, ये सारे के सारे एक ही छट के नीचे मिलेंगे, तो ये agromal खोला जा रहा है आपका राइपूर और महासमुन्द, दो जीलों में, rाइपूर और महासमुन जीलों में agromal खोले जाना जाता है धोकरा सिल्प के नाम से धोकरा सिल्प जिसमें एक शिल्पकार मोम से एक आकरिती बना करके उसे मिट्टी में दवा देता है तथा पीतल को पिगला करके उस मिट्टी में डालता है जिससे वो मोम का शेप ले लेता है पितल गरम होने के कारण मौ्म पिघल के बाहर हो जाता है और उस मौ्म जो आकरिती मौ्म की बनी होगी है वो ही आकरिती आपका पिघला हुआ पितल ले ले लेता है तो इसे प्रदेश में कहा जाता है आपका धोक्रा सिल्फ, धोक्रा सिल्फ छतिस गड़ में राज्य स्थर पर यह फेमस है लेकिन छेत्री इस तर पर इसके अलग-alग नाम है, जैसे आपका बस्तर में इस धोक्रा सिल्फ का नाम है घड़वा शिल्फ, उसके बाद महासमून में इसका नाम है केसर शिल्प राइगड में है इसका नाम जहारा शिल्प और आपका सरगुजा जिले में इसका नाम है मलार शिल्प तो 36 गड़ में छेतरी आधार पर इस ढोकरे शिल्प के अलग-अलग नाम है तो वैसे ही राइगड जिले में इस ढोकरे शिल्प का नाम क् तो रायगर जिले में जहारा शिल्फ एम्पूरियम खोला गया है इस जहारा शिल्फ एम्पूरियम में जो हमारी राज्य सरकार है इन सिल्फ कारों को उनके प्रदर्शनी के लिए या उनके जो प्रोडक्ट वो बना रहे है उसे बेचने के लिए इस जहारा शिल्फ धोकरा शिल्प इसे सनरक्षित करना तथा इनके लिए आयकस रिजन करना या आजीविका का एक माध्यम देना इस ज्ञारा शिल्प एमपुरियम का मुख्य उद्धेश्य है नेक्स्ट है आपका सर्गुजा विशविद्याले हाली में सर्गुजा विशविद्याले का नाम परिवर्थित करके संत गहिरा गुरू सर्गुजा विशविद्याले रखे जाने की गोशन डॉक्टर रमन सिंग ने की है संत गहीरा गुरु सर्गुजा विश्विद्याले अब से सर्गुजा विश्विद्याले का नया नाम होगा यह संत गहीरा गुरु है कौन संत गहीरा गुरु कवर जन जाती से संबंदित है इसे याद रखिएगा संत गहीरा गुरु कवर जन जाती से संबंदित है संत गहिरा गुरु के नाम से आपका प्रदेश में राज्योत्सो एक नॉम्बर को जब राज्योत्सो का आउजन किया जाता है तो राज्योत्सो में इस संत गहिरा गुरु के नाम से आपका पर्यावण समरक्षन के छेतर में आपका राज्य इस्तर पर पुरुसकार प्रदा इने नाम से एक और आसरम। इए सारे चीज़ों को याद रखिएगा। नेक्ट है आपका DKS Super Specialty Hospital DKS Super Specialty Hospital खोला गया है आपके रायपूर जिले में महानगरों के तर्ज पर अत्यादुनी उपकरणों से लेस आपका ये DKS Super Specialty Hospital रायपूर में खोला गया है पहले क्या होता था कि जो बहुत गंभीर बिमारियां होती सी जैसे कैंसर तो ऐसे गंभीर बिमारियों की इलाज के लिए जो प्रदेश के मरीजों को इन महानगरों जैसे मुंबई, दिली, चिन्नाई ऐसे महानगरों में रेफर करना पड़ता था तो महानगरों में जो चिकित्सकी उपकरण यूस को किये जाते है तो वैसे ही टाइप की चिकित्सकी उपकरणों को इस DKS सूपरिस्पेसिलिटी हॉस्पिटल में लाया गया है तो याद रखिएगा यह जो DKS सूपरिस्पेसिलिटी हॉस्पिटल महानगरों के तर्च पर खोला गया प्रदेश का पहला हॉस्पिटल है कहां पर है राइपुर जीले में DKS का पूरा नाम दाव कल्यान सी दाव कल्यान सी सूपरिस्पेसिलिटी हॉस्पिटल यह इसका पूरा नाम है नेक्स्ट है आपका रैंकिंग रैंकिंग में हम देखेंगे हेल्थ इंडेक्स दोहजार अठरा राज्यों का स्वास्त सुचकांग हाली में निती आयोग ने विबिन राज्यों का स्वास्त सुचकांग की एक सूची जारी करी है जिसमें जिसका सिर्सक निती आयोग ने जिसका सिर्सक रखा है Healthy State Progressive India Healthy State Progressive India टाइटल के साथ निती आयोग ने यह Health Index 2018 जारी किया जिसमें यदि हम राज्यों में देखे तो राज्यों में 1st, 2nd और 3rd पोजिशन पर है आपका 1st पोजिशन पर है केरल, 2nd पोजिशन पर है पंजाब और 3rd पोजिशन पर है तमिलनाडू 1st में केरल, 2nd में पंजाब और third position पर है तमिल नाडू गयादि हम केंदर सासित प्रदेशों में देखे तो केंदर सासित प्रदेशों में फर्स्ट नमबर पर है लक्षद्वीब सेकंड नमबर पर है चंडीगर्द और third position पर है दिल्ली देखिए यह जो आपका health index जारी किया गया इस health index में शीशु मृत्युदर, मातरित्व मृत्युदर, संस्थागत प्रसों के दौरान होने वाली मताओं की मौते यह सारे चीचों को आधार लेते हुए जह health index जारी किया गया यह health index इसले भी important है क्यूंकि इसमें progress के आधार पर केंदर सरकार राज्यों को अनुदान प्रदान करती है तो देखिए इसमें राज्यों में फर्स्ट में है आपका केरल, सेकेंड में पंजाब, थर्ड में है आपका तमिल नाडू तथा सबसे last position पर है आपका उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश इस सूची में सबसे last position पर है केंदर साचीत प्रदेशों में पहले नंबर पर है लक्षदीप, सेकेंड नंबर पर है चंडीगड, थर्ड नंबर पर है दिल्ली और इस केंदरशाचीत प्रदेशों में सबसे लाश्ट पूजीचन पर है आपका दादनागर हविली 36 गड़ी क्या इस्थिती है इसमें 36 गड़ इस Health Index 2018 में 36 गड़ बारवे स्थान पर है तथा उसे अंग मिला है 49.87 49.87 अंग के साथ 36 गड़ Health Index मिन्स स्वास्थ सुचकांग में बारवे स्थान पर है आप ये बाकी राज्यों का याद नहीं रखेंगा तो भी चलेगा लेकिन याद रखेंगा इसे अंग के साथ याद रखेंगा कि Health Index या राज्यों के स्वास्थ सुचकांग में 36 गड़ 49.87 अंग के साथ बारवे स्थान पर है ठीक अब नेक्स्ट नेक्स्ट है आपकी योजना है योजनाओं में पहले नंबर पर है आपका हमर 36 गड़ योजना हमर 36 गड़ योजना प्रालाम हुआ था आपका 1 जुलाई 2016 से तथा यह समाप्त हुआ है अभी हाल ही में 30 सितंबर 2018 को देखें यह हमर 36 गड़ योजना है क्या इस हमर 36 गड़ योजना में राज्य सरकार त्री इस्तरी पंचाइती राज्य तथा नगरी निकाय के प्रतिनीधियों बिहान योजना के अंतरकस सामील स्वह सायत समूहों की महिलाओं तथा सहकारी समीती एवं सन्युक्तवन प्रबंधन समीती के विभीन प्रतिनीधियों को राज्य सरकार स्वयम के खर्च में दो दिवस्य अध्यन भ्रहमन कराती थी ठीक है, दो दिवसिय अध्यन भ्रहमन कराया जाता था, प्रतिनिधियों को राइपूर एवं नया राइपूर का दो दिवसिय अध्यन भ्रहमन कराया जाता था इस हमर चत्तितगर योजना में देखिए इस हमर चत्तिजगर योजना से औरेड़ी प्रशने पूछा जा चुका है व्यापम ने यह प्रशने उठाया था कि हमर चत्तिजगर योजना कब प्रारब की गई थी तो कब प्रारब की गई थी 1 जुलाई 2016 को तो जब यह समाप्त हुआ तो इससे प्रशन बनने वाजीब है तो देखिए हमर चत्तिजगर योजना प्रारब किया था आपका 1 जुलाई 2016 को यह समाप्त हुआ है आपका सितंबर 2018 को लेकिन इसकी लोगप्रीता को देखते हुए राज्य सरकार ने इसकी अवधी तीन महा के लिए और बढ़ा दी यानि ये कुल चला आपका दो साल तीन महना या आपका 27 महा तो ये हमर 36 गड़ योजना आपका 1 जुलाई 2016 को प्राराम भुआ था जिसकी अवधी समाप्त हो चुकी थी आपका 30 जुन 2018 को लेकिन इसकी लोगप्रीता को देखते हुए इसे तीन महा के लिए और बढ़ाया गया तो ये समाप्त हुआ आपका 30 सितंबर 2018 को इस योजना के अंतरगत प्रतिनिधियों को रायपूर एवं नया रायपूर का दो दिवसी अध्यन भ्रमन करा जाता था प्रतिनिधियों को रायपूर और नया रायपूर में जो स्मार्ट सिटीज बनी हुई है आपका इस्टेडियम, इंद्रा गांधी, क्रिशी विश्व विध्याले, आपका पुर्खावनी मुक्तांगन, साइंस पार्क, उर्जा पार्क आदी स्थानों पे इन्हें राज्य सरकार स्वयम के खर्ज पर यानि इनको जो परिवहन सुईधा मुहया कराना, उनके रहने का खर्च, खाने पीने का खर्च, राज्य सरकार स्वयम वहन करके इन्हें इन रायपूर और नया रायपूर में दो दिवसिय अध्यन भ्रमन कराती थी देखे जब यहां हमर 36 गड़ योजना प्राणब किया गया, तो हमर 36 गड़ योजना में यह डिसाइड किया गया था कि पूरे प्रदेश भर में से 2.19, 2.19 लाग प्रती नीधियों को इस हमर 36 गड़ योजना के अंतरगत दो दिवसिय अध्यन भ्रमन कराया जाएगा लेकिन जब यह समाख्त हुआ अभी 30 सिटमबर 2018 को तो राज्य सरकार ने इस हमर चत्तिसगर योजना के अंतरगत 1.67 लाग प्रतिनीदियों को इस हमर चत्तिसगर योजना के अंतरगत दो दिवसी अध्यान भ्रमन कराया लक्ष था 2.19 लाग प्रतिनीदियों को अध्यान भ्रमन कराया जाए लेकिन कराया कितने लोगों को गया 1.67 लाग प्रतिनीदियों को ठीक है तो याद रखियेगा हमर चत्तिसगर योजना प्राराम हुआ आपका 1 जुलाई 2016 को समाप्त हुआ 30 सितमबर 2018 को जिसके अंतरगत प्रतिनीदियों को रायपूर एवं नया रायपूर का दो दिवसी अध्यन भ्रमन कराया जाता था इसमें लक्ष रखा गया था 2.19 लाग प्रतिनीदियों को इस हमर चत्तिसगर योजना के 2 साल के अवधी के दौरान भ्रमन कराया जाएगा लेकिन कराया कितने लोगों को 1.67 लाग प्रतिनीधियों को Next है आपका चिन्हारी योजना चिन्हारी योजना के अंतरकत राज्य सरकार सांस्कृतिक विभाग द्वारा राज्य के लोक कलाकारों का ओनलाइन पंजयन करा रही है चिन्हारी योजना किस से संबंदित है 36 राजय सरकार की जो सांस्कृतिक विभाग है ये इन लोग कलाकारों का ओनलाइन पंजेन करा रही है ताकि ये लोग कलाकार या लोग सांस्कृतिक कलाकार डिरेक्ट सांस्कृतिक विभाग से जूड सके और इस सांस्कृतिक विभाग दोरा चला जा रहे हैं विभिन कारेक् पयाद रखेएगा कि यह चिन्हारी योजना किस से संबंदित है लोग कलाकारों से संबंदित है। Next है आपका पुरुसकार, स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामीन, अभी हाल इंग स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामीन 2018 पुरुसकारों कर हम चर्चा करते हैं। अभी 2 अक्टूबर 2018 को महात्मा गांदी की 150 जन्म जैन्ती बनाई गई, जिसमें आपका स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामिन 2018 के पुरुसकार वित्रित किये गए। देखिए, इस स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामिन के अंतरगत, जो स्वच्छता के छेत्र में उचित क्रियानवेन के लिए स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामिन के अंतरगत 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 स्वच्छता सर् जिलो की स्थिति देखे तो जिलो में फर्ष्ट पोजिशन पर रहा आपका सतारा सतारा कहा है महराष्ट महराष्ट का सतारा जिला स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामिन 2018 में फर्ष्ट पोजिशन पर रहा जबकि आपका सेकेंड पोजिशन पर रहा आपका रिवाडी, रिवाडी कहा है, हर्याना में, हर्याना राज्य का रिवाडी जिला, आपका second position पर रहा, इस स्वच्छता सर्वेक्षन ग्रामिड के अंतरगत, अब देखिए, हमारे जो 36 गड़ का सर्वुजा जिला है, आपको कई न्यूस पर पढ़ने मिला होगा, कि स् पूर्वी छेत्रों में, उत्कृिष्ट प्रदर्शन के लिए इसे द्वितिय पूरुसकार मिला है, देश के पूर्वी छेत्रों में उत्कृिष्ट प्रदर्शन के लिए सर्वुजा जिले को second पूरुसकार मिला है, लेकिन यदि हम overall जिलो की बात करें, तो first position पर है 17 महर और second position पर है आपका रिवाडी हर्याना लेकिन हमारे सर्गूजा जिलोग क्या मिला है पूर्वी छेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए इसे द्वितिय पुरुसकार मिला है तो इसे थोड़ा ध्यान से देखिएगा स्वच्छता सर्वेक्षन सहरी 2018 देखिए ये पूरुसकार तो अभी आपको 2 अक्टूबर 2018 को प्रदान किया गया लेकिन ये जो रिपोर्ट आई थी ये रिपोर्ट आई थी आपके मई के आसपास लेकिन आपको ये दोनों को मैं साथ में बता दे रहा हूँ देखिए ये जो स्वच्छता सर्वेक्षन सहरी के आखड़े जारी किये गए इसमें यदि हम विभिन राज्यो का पोजीशन देखे तो फश्ट पोजीशन पर है आपका जारखंड सेकंड पोजीशन पर है महाराष्ट और हमारा 36 गड़ इस स्वच्छता सर्वेक्षन शहरी 2018 की सू पाल और थर्ड पोजीशन पर है चंडी गड़ ठीक तो ये दोनों को याद रखिएगा राज्यों में पहले पर है जारखंड सेकंड पर है आपका महाराष्ट और थर्ड पोजीशन पर है हमारा 36 गड़ इस स्वच्छता सर्वेक्षन सहरी 2018 की सूची में देखिए 36 गड़ शहरों की जो सूची चारी की गई उस सूची में 11 इस्थान पर है हमारा अंबिकापूर 22 इस्थान पर है बिलासपूर जबकि 139 149 इस्थान पर है राइपूर ठीक है तो इसमें इंपोर्टन कौन सा है ये थर्ड पोजीशन वाला इसे वस याद रखिएगा इसमें बाकी से याद करना चाहे तो कर सकते हैं इसके अलावा इस सुच्छता सर्विक्षन सहरी 2018 के अंतरगत इनोवेशन एंड बेस्ट प्रैक्टिसेस का अवाड दिया गया है हमारे अंबिकापूर और ये गिरिडी जारखन दोनों को संयुक्त रूप से इनोवेशन एंड बेस्ट प अवाड प्रदान किया गया है आपके अटल नगर या नया राइपूर को देखिए कन्फ्यूज मत हुएगा अटल नगर किसका नाम में परिवर्तन हुआ है अटल नगर आपका नया राइपूर का परिवर्तित नाम है पूरे के पूरे राइपूर का नाम नहीं है अटल न महत्मा गांधी स्वरांजली पुरुश्कार प्रदान किया गया है आपका प्रभुदत्त खेडा को प्रभुदत्त खेडा को अभी 2 fiction 2018 को जब महत्मा गांधी 150 वी जन्व जयनति मनाई गई तो उस ऑसर पर 36 गड़ का पहला महात्मा गांधी कारेंजली पुरुसकार प्रदान किया गया प्रभुदत्त खेडा को यह पुरुसकार इन्हें प्रदान किया गया बैगा आदिवासी बच्चों को वे निशुल का सिक्षा नववी से बारवी तक की निसुल का सिक्षप्रदान करते है प्रभुदत तखेडा प्रभुदत तखेडा एक सामान ग्रामेंड जीवन व्यतित कर रहे है ये आपके मुंगेली, मुंगेली के लमनी ग्राम में एक छोटी सी जोपडी में रहते है उनका वो पुरा पुरा जोपडी बहुत सारी किताबों से भरा हुआ है ये बैगा आदिवासी बच्चों को पढ़ाने के लिए अपने इस लमनी ग्राम की छोटी सी कुटिया से लगभग 18 किलोमेटर का सफर तै करते है और 18 किलोमेटर का सफर तै करके वो ये आपका छपरवा वहीं पे एक छपरवा नामक ग्राम है छपरवा नामक ग्राम में आदिवासी बच्चों को ये निशुल का साहता प्रदान करते है यदि हम इनका बैक्राउंड देखे तो ये जो आपके प्रभुदत्त खेड़ा है ये प्रभुदत्त खेड़ा दिल्ली युनिवर्सिटी के रिटायर्ड प्रोफेसर है दिल्ली युनिवर्सिटी के रिटायर्ड प्रोफेसर है इन्होंने आपका समास सास्त्र और गणित इन दो विशों में इन्होंने माश्टर डिग्री की हुई है और साथी साथ ये पिएजडी होल्डर है अपने रिटायर्ड यानि वर्स 1984 को ये दिल्ली युनिवर्सिटी में प्रोफेसर के पोश्ट से रिटायर होने के पस्चाद ये 36 गड़ के मुंगेली में लम्नी ग्राम में आगर के निवास कर रहा है 36 गड़ सरकार ने 36 गड़ का पहला महत्मा गांधी कारियंजली पूरुसकार से नवाजा है प्रभुदत्त खेडा को तो इनका नाम याद रखेगा प्रभुदत्त खेडा लम्नी ग्राम मुंगेली से संबंदित है क्यों इनने पूरुसकार प्रदान किया गया है बैगा आदिवासी बच्चों को निशुल को सिक्षा 90 से 12 तक की निशुल को सिक्षा प्रदान करने के लिए नेक्स्ट है न्युक्तिया पहले नमबर पर है प्रदान मुख्य वंसन रक्षग या PCCF PCCF means Principal Chief Conservator of Forest हाली में प्रदेश के नए PCCF न्युक्त हुए है आपके मुदित कुमार सी मुदित कुमार सी जो की जगह लेंगे आपके RKC का तो याद रखिएगा कि प्रदेश के वर्तमान में प्रदान मुख्य वंसन रक्षग चा Principal Chief Conservator of Forest कौन है मुदित कुमार सी Next, Hockey India के सहसचीव हाली में Hockey India के विबिन पदाधिकारों का चयन हुआ जिनकी कार्यवधी रहेगी आपके चार वर्षों के लिए यानि 2018 से लेके 2022 तक तो 36 गड़ के फिरोज अंसारी को इस Hockey India के सहसचीव के रूप में चुना गया है फिरोज अंसारी जो की 36 गड़ में वर्तमान में 36 गड़ होकी संग के ये अध्यक्ष है 36 गड़ होकी संग के वर्तमान अध्यक्ष है आपके फिरोज अंसारी जिनने न्यूक्त किया गया है आपके होकी इंडिया के सहसचीव की रूप में नेक्स्ट, चतिसगड़ फिल्म विकास निगम अध्यक्ष राजेश अवस्ति, चतिसगड़ फिल्म विकास निगम के पहले अध्यक्ष के रूप में न्यूक्त किया गया है आपके राजेश अवस्ति को, चतिसगड़ फिल्म विकास निगम की स्थापना की गया है, छेत्रि अवस्ति 36 गड़ी फिल्म तुराचायवाला तुराचायवाले फिल्म में ये मेन रूल निभा चुके है तो याद रखिएगा 36 गड़ फिल्म विकास निगम के वर्तमान अध्यक्ष या पहले अध्यक्ष है आपके राजेस अवस्ति निधन दामोदर्दास टावरी जिनका हाल ही में 104 वर्ष की आयू में इनका निधन हो गया ये एक स्वतंतरता संग्राम सिनानी थे जिनका जन्म हुआ था आपका वर्धा महराष्ट में वर्धा महराष्ट में जने आपके दामोदर्दास टावरी जो की वर्धा आस्रम में मह परशे 1938 में हुए विदेशी वस्तर बहिसकार आंदुलन तथा 1942 में हुए आपके भारत छोड़ आंदुलन में इन्होंने सक्री रूप से भाग लिया इन्हें आंदुलन में भाग लेने के कारण इन्हें फासी की सजा हुई थी लेकिन पंडित जवाहलाल नहरू के कर दिया गया था यह आजादी के पस्चात यह आपके महराश्ट्रों को छोड़ करके 36 गड़ के डोंगर गाओ राजनाद गाओ जिले में आकर के बस गये थे जिनका भी हाली में 104 वर्ष के आयू में निधन हो गया तो याद रखिएगा दामोदर दास टावरी जो कि एक स् गड़न हुआ है आपका राजनाद गाओ जिले डोंगर गाओ में नेक्स्ट विसेस में है 36 गड़ विधान सभा निर्वाचन 2018 थीम जैसे आप सभी को पता है कि अभी 36 गड़ विधान सभा चुनाव 2018 भी होने वाले है तो इसी परिपेक्ष में जो 36 गड़ राज निर्वा 2018 के लिए 36 गड़ राज्जे निर्वाचन आयोग ने एक थीम जारी किया उस थीम का नाम है निर्वाचन 2018 सुगम सुघर समावेशी तो उस उस नोटिफिकेशन को जारी करके 36 गड़ में इस्थीत विभिन राजनेतिक दलों को यह निर्देशित किया है कि उनके द्वारा बनाये जाने वाले किसी भी प्रकार के प्रचार प्रसार की समागरियों तथा पत्राचार में इस थीम या इस विशय को अवस्य रखे निर्वाचन 2018 सुगम सुगर समावेशी यानि जो भी उनकी गोशन पत्र जो भी राजनेतिक दल अपना गोशन पत्र जारी करेगा या जो निर्वाचन 2018 का थीम जारी किया गया है निर्वाचन 2018 सुगम सुगर समावेशी नेक्स्ट है आपका धान एवं मक्का खरीदी तो 36 गड़ सरकार ने लगभग 2400 करोड रुपए की राशी धान खरीदी के लिए आबंटित की है तो 36 गड़ में लगभग आपका सहकारी समीत तथा मंडी एवं क्रिशी मंडियों के माध्यम से धान खरीदी की जाएगी आपका 1 नमबर 2018 से प्रदेश में धान एवं मक्का की खरीदी प्राराम हो जाएगी जैसे कि आप सभी को मालूम है कि केंद्र सरकार ने लगभग 14 खरीब फसलों पर आपका नियूंतम समर्थन मुल्यों के आधात पर 36 गड़ में आपका इस धान और मक्का की खरीदी प्राराम होगी आपका 1 नमबर 2018 से देखिए यह जो आपका धान धान की खरीदी और मक्का की खरीदी यह करती है आपकी मार्कफेट 36 गड़ में धान की खरीदी के लिए संबंदित संस्था या जिम् धान की खरीदी मार्कफेट के द्वारा की जाती है, जबकि मक्का की खरीदी की जाती है, मक्का खरीदी नागरिक आपूर्ती निगम, तो ये जो आपकी जो दोनों सम्बंदित संस्था है ये अभी केंद्र सरकार दोरा जारी minimum support price या नियूंतम समर्थन मुल्य के आधार पर ही धान की खरीदी करेगी नियूंतम समर्थन मुल्य धान के लिए decide किया गया है सामानने धान के लिए नियुन्तम समर्थन मुल्य है, आपका 1750 रुपए, जबकी grade A धान के लिए है, आपका नियुन्तम समर्थन मुल्य है 1770 रुपए 36 सरकार ने ओल्डेडी इस धान के उपर बोनस दिया जाने की घोशना की है तो देखिए धान के उपर कितना बोनस दिया जाएका 300 रुपए तो 300 रुपए बोनस के बाद जो आपका सामान ने धान की किम्मत कितनी हो जाएगी अभी नियुंतर समर्थन मूले 1750, 1750 प्लस 300 यानि 2050 रुपए तथा grade A की धान की कीमत रहेगी 2070 रुपए तो 2050 और 2070 रुपए के आधार पर यानि 2050 रुपए प्रती कुंटल सामान ने धान और 2070 रुपए प्रती कुंटल grade A धान की खरीदी करेगी मार्क फेड वैसे ही मक्का की खरीदी की जाएगी 1700 रुपए प्रती कुंटल के आधार पर मक्का की खरीदी करेगी आपकी मक्का खरीदी नागरिक आपूर्ती निगम अब ये है आपकी अधिक्तम सीमा यानि एक किसान इस नियुंतम समर्थन मुल्य के आधार पर अपना कितना कृश्य उत्पाद बेश सकता है तो देखिए नियुंतम समर्थन मुल्य के आधार पर एक किसान अधिकतम 15 कुंटल धान बेश सकता है जबकि मक्का एक किसान अधिकतम 10 कुंटल मक्का बेश सकता है ठीक है इसे याद रखिएगा अब इस नियुंतम समर्थन मुल्य के आधार पर जो राज्य सरकार ने धान खरीदी का लक्ष रखा है 75 लाक मेट्रिक तन किसानों से राज्य सरकार ने इस वर्ष धान खरीदी का लक्ष रखा है 75 लाक मेट्रिक तन जबकि मक्का खरीदी का लक्ष रखा गया है 40,000 मेट्रिक तन देखिए ये जो आपकी धान और मक्का की खरीदी प्राराभ होगी आपकी 36 गर्ड राज निरान दिवस यानि 1 नमंबर 2018 से धान की खरीदी की जाएगी आपका 31 जनवरी 2019 तक जबकि मक्का की खरीदी की जाएगी आपकी 31 मई 2019 तक जिसमें यह निर्धारित किया गया है कि धान की जो 36 गर्ड राज्य सरकार लगबग 75 लाट मेट्रिक तन धान खरीदी का लक्ष रखा गया है जबकि मक्का 40,000 मेट्रिक तन मक्का खरीदी का लक्ष राज्य सरकार ने रखा है जिसमें एक किसान अधिकतम 15 कुंटल धान राज्य सरकार को बेश सकता है जबकि 10 कुं प्रतिकुंटल आपका मक्का एक किसान राज्य सरकार को बेश सकता है तो यह सारे अखड़े याद रखिएगा especially यह नियुंतम समर्थन बोल लिया देखिए एक तो आपको धान का याद रखना है दूसरा आपको मक्का का याद रखना है धान का कितना है 1750 मिन 1750 रुपे प्रतिकुंटल सामानने धान के लिए जबकि grade A धान के लिए है आपका 1770 रुपे प्रतिकुंटल मक्का के लिए है आपका सत्रा सो रूपए प्रतिकुंटल इसके अलावाद दो और याद रखने हैं आपको एक है आपका बाजरा, दूसरा है आपका रामतील क्यूं? बाजरा, बाजरा में जो बाजरा को जो उत्पादन यादि बाजरा की बोवाई से लेकर के पकाई तक जो भी उसकी लागत लगती है एक बाजरा के फसल को पकाने के लिए जो भी उसकी लागत लगती है तो उसके लागत मुल्य से लगभग 96 प्रतिशत ज्यादा 96 प्रतिशत जादा आपका नियूंतम समर्थन मुल्य सरकार प्रदान करेगी जो आपको जैसे मालूम होगा कि भी हाली में केंद्र सरकार ने नियूंतम समर्थन मुल्य की सूची जादी करी थी तो उस नियुन्तम समर्थन मुल्य में लगभग 14 कृशी उत्पादों पर नियुन्तम समर्थन मुल्य की सुची आपकी केंद्र सरकार ने जाड़ी की थी तो उसमें से बाजरा एक ऐसा फसल है जिसके लागत मुल्य से लगभग 96 प्रतीशत ज्यादा आपका नियुन्तम समर्थन मुल्य प्रदान किया जा रहा है और दूसरा है आपका रामतिल रामतिल क्यों क्योंकि पिछले वर्ष की तुल्ला में इस वर्ष रामतिल यानि अभी जो 14 कृशी उत्पाद है उन 14 कृशी उत्पादों में रामतिल एक ऐसा कृशी उत्पाद है जिसमें पिछले वर्ष की तुल्ला में इस वर्ष सरवाध अधिक नियुंतम समर्थन मुल्य प्रदान किया जा रहा है तो याद रखिएगा धान का नियुंतम समर्थन मुल्य सामान के लिए सामान्य के लिए है आपका 1750 रुपे प्रतिकुंटल ग्रेड ए के लिए है आपका 1770 रुपे प्रतिकुंटल मक्का के लिए है आपका 1700 की पिछले वर्ष की तुलना में सरवाधिक नियुम्तम समर्थन मुल्य में वृद्धी की गई है रामतिल में और लागत मुल्य से लगभग 96 प्रतिशत ज्यादा जो नियुम्तम समर्थन मुल्य प्रदान किया जा रहा है वो है आपका बाजरा बाजरा का नियुम्तम समर्थ मुल्य 5877 यानि 5,887 रुपए है ठीक है तो इन 4 प्रिशी उत्पादों को याद रखिएगा नेक्स्ट है आपका डाय डाय चक्रवात यह डाय चक्रवात उत्पन न हुआ था आपकी हिंद महासागर हिंद महासागर में निर्मित यह डाय चक्रवात हिंद महासागर से होते हुए बंगाल की खाड़ी से होते हुए यह आके टकराया आपका आंदरप्रदेश और उलिसा की सीमा से आंदरप्रदेश और उलिसा की सीमा से आके टकराया यह डाय चक्रवात इस डाय चक्रवात का प्रभाव हमारे 36 गड़ में आंधर प्रदेश और उडिशा से सटे हुए छेत्र पर पड़ा, तो याद रखिएगा, इसका कुछ, मतलब थोड़े मात्रा में उतना तो प्रभाव नहीं रहा, लेकिन चत्तिस गड़ में भी इसका थोड़े मात्रा में प्रभाव रहा, तो याद रखिएगा, डाय का रखा गया इस्थानिय नाम है, तो याद रखिएगा, डाय चक्रबाद कहां से उत्पर्न होगा, हिंद महासा करते, जो कि बंगाले के खाड़ी से होते हुए, आंधर प्रदेश और उडिशा की सीमा पे टकराया, चतिस गड़ के उडिशा और आंधर प्रदेश से सटे ह युए छेतरों पर इसका कुछ थोड़ी मातर में प्रभाव रहा, जबकि डाय म्यान मारत द्वारा रखा गया इस चक्रबाद का इस्थानिय नाम है, तो ये सारे चीज़ों को याद रखिएगा, सारे चीज़े इंपोर्टेंट है, तो आज का हमारा 36 करेंट अफेर, जिस प्र視 सब्साइब वार्ण जुए ए ओर में सबस्दै का इस सब्साइब झार जिका इस खाम है, जिस और मेरत दोटे उखिएगा इस्थाशनिय को ये जगरिया को इस